तो आज हमारा क्वेश्चन है टिक द करेक्ट आंसर. हमें करेक्ट आंसर पे टिक मारना है। क्या हमारा पहला the smallest prime number is. अब स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर हमारा क्या होता है? ज़ीरो होता है, वन होता, टू होता है या थ्री होता है। पहले तो प्राइम नंबर होता क्या है, प्राइम नंबर हमें समझना पड़ेगा। अगर हमारा हम देखेंगे प्राइम नंबर क्या होता है, prime number the number have only two factor. क्या कह रहा, only two factor, one and itself. क्या कह रहा है, the number which have only two factor, the number have only two factor is called prime number. जिसके सिर्फ दो नंबर से डिवाइड हो तो प्राइम नंबर होता है। जैसा अगर मैं वन को डिवाइड करूँ कि तो वन से हो गया, इसके तो दो फैक्टर नहीं होते, जबकि मुझे कितने चाहिए, टू फैक्टर चाहिए, वन एंड इटसेल्फ। अगर मैं टू को देखूँ ना, इस, ये किस किस से डिवाइड है, या वन से होगा या टू से होगा। देखो वन के एक ही फैक्टर है, वन से ही डिवाइड होता है, लेकिन टू किससे हो रहा, वन से भी हो रहा, टू से भी हो रहा। अगर मैं थ्री देखूँ किससे होगा, वन से होगा और थ्री से होगा। तो ये प्राइम नंबर्स होते हैं। जैसे हम फाइव देख रहे हैं, वन से होता है और फाइव से होता है, लेकिन हम मुझे स्मॉलेस्ट चाहिए तो स्मॉलेस्ट वन से शुरू होता है, वन के तो एक ही फैक्टर है, लेकिन टू के कितने फैक्टर आ रहे हैं, टू फैक्टर आ रहे हैं, one and itself. It means हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। तो C two is the smallest prime number. Okay, next question, the, the number thirty six has dash factor. अब देखो थर्टी सिक्स से कितने फैक्टर हैं ये हमें दिख-, दिखाने हैं, तो थर्टी सिक्स से देखो अगर हम फैक्टर देखेंगे क्या किससे डिवाइड होता है, वन से भी होता, टू से भी होता है, थर्टी सिक्स थ्री से भी होता, फोर से भी होता, नाइन फोर या थर्टी सिक्स, ठीक है, सिक्स या थर्टी सिक्स, नाइन फोर या थर्टी सिक्स, ट्वेल्व से होता, एटीन से होता और थर्टी सिक्स। अब देखो कितने हो रहे, one two three four five six seven eight nine, तो हम लिखेंगे nine factor. The number thirty six है नाइन फैक्टर। फैक्टर मतलब होता है कि किस किस नंबर से कंप्लीट डिवाइड होगा। ओके, नेक्स्ट हमें क्या है, the prime number from the following is. अब इनमें से कौन सा प्राइम नंबर, हमने अभी देखा था प्राइम नंबर कितने फैक्टर होते हैं, only two factor, one and itself. मतलब वो नंबर किसी से डिवाइड नहीं होता, वन से होता है या अपने आप से होता है। जैसे हम थर्टीन देखो, थर्टीन किस किस से डिवाइड होगा, या वन से होगा या थर्टीन से होगा, तो ये प्राइम नंबर है। देखो क्योंकि ट्वेंटी वन अगर मैं डिवाइड करूँ तो वन से भी होगा, थ्री से भी होगा, सेवन से भी होगा और ट्वेंटी वन से तो होगा ही होगा। ऐसे मैं थर्टी नाइन का देखूँ तो वन से होगा, थर्टीन से भी, थ्री से भी होता है, थर्टीन से होता है, तो बहुत सारे आ रहे और थर्टी नाइन से भी होगा। अगर मैं फिफ्टी वन देखूँ तो ये भी किससे होता है, वन से भी होता, थ्री से भी होता, सेवनटीन से होता है, ठीक है। इट मीन्स हमारा प्राइम नंबर क्या है, थर्टीन है। Okay, thirteen is a prime number. Okay, next हमारा है Eight thousand five hundred twenty मतलब eight five twenty is the divisible by four से होगा, थ्री से होगा, सिक्स से होगा, ऑल ऑफ दिस होगा। देखो पहले तो आपको देखना है लास्ट में जीरो है, तो जिसमें जीरो तो जहाँ ट्वेंटी, यहाँ लास्ट में देखो ट्वेंटी, फोर की डिविजिबिलिटी क्या होती है, अगर लास्ट, लास्ट के टू डिजिट फोर से डिविजिबल हो जाते तो पूरा नंबर डिविजिबल हो जाता फोर से। तो यहाँ ट्वेंटी है, फोर के टेबल में ट्वेंटी आता, बिल्कुल आता है, तो ये पूरा नंबर किससे डिविजिबल हो जाएगा, फोर से हो जाएगा। ठीक है, देखो फोर की डिविजिबिलिटी क्या होती है, लास्ट के टू नंबर देखते हैं, जैसे यहाँ क्या लास्ट के टू नंबर वन सेंटेंस में ट्वेंटी है, ट्वेंटी फोर की टेबल में आता, आता है, तो ये पूरा नंबर डिविजिबल हो जाएगा फोर से। अब थ्री से देखने के लिए क्या करते हैं, प्लस करते हैं, three eight five two plus zero, eight five कितना थर्टीन, फोर्टीन फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री के टेबल में आता, बिल्कुल आता है, इसका सम आ रहा फिफ्टीन, और फिफ्टीन थ्री के टेबल है तो थ्री से भी डिविजल होगा। अब थ्री से डिविजल होगा तो सिक्स से भी डिविजल हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा आंसर ऑल ऑफ दीज होगा। ठीक है, eight thousand five hundred twenty का क्या सबसे ये डिविजल होगा। ओके, अब नेक्स्ट देखो, every number is the multiple of one and itself. देखो कोई भी नंबर होगा ना, वो किसका मल्टीपल होगा, ये यहाँ ऑप्शन में वन एंड इटसेल्फ, बिकॉज देखो कोई भी नंबर जैसे हमारा टू है तो ये वन से भी मल्टीपल होगा और टू तक हो गए। ठीक है, तो every number is multiple of one and itself. Okay.